फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? सो, आज हम डिस्कस करने वाले हैं adrenergic receptor alpha beta and their distribution. ठीक है, हम पूरी अल्फा और बीटा की क्लासिफिकेशन देखेंगे। ठीक है, कहाँ कहाँ पर वो बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो इसको इजी बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा शॉर्ट वे में आपके लिए एक माइंड मैप तैयार किया है। ठीक है, और तो उसको यानी इस ये थोड़ा थियोटिकल है, पहले हम उस माइंड मैप को देखेंगे और फिर इसको, ताकि वो आपको ईजिली समझ आ जाए। ठीक है, तो देखो जो अल्फा और बीटा है, पहले हम उसकी क्लासिफिकेशन देखेंगे और जो अल्फा और बीटा जो हमारे रिसेप्टर्स होते हैं वो कहाँ कहाँ लोकेशन लोकेट होते हैं, ठीक है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो देखो जो अल्फा बीटा की लोकेशन है, पहले हम देखते हैं लोकेशन। ठीक है, अल्फा बीटा की लोकेशन हम देखेंगे। आप इसको अपनी नोटबुक में भी बना सकते हो। ठीक है, देखो जो अल्फा बीटा होते हैं, मैं यहाँ पे आपको क्लासीफाई करके देती हूँ, दो मिनट। ये अल्फा और बीटा, ठीक है, तो अल्फा जो है हमारे पास वो फर्दर टू पार्ट्स में डिवाइड है। फर्स्ट है alpha one, next alpha two. ठीक है, इसको भी यानी जैसे अल्फा वन है, अल्फा वन को आगे फर्दर टू कैटेगरी में डिवाइड किया है, alpha one A receptor, alpha, alpha one, sorry यहाँ पे आपका टू, सॉरी वन ही आएगा क्योंकि वन को कर रहा है रिप्रेजेंट इसलिए। तो alpha one A receptor, alpha one B receptor, इसको भी आगे फर्दर तीन क्लास में डिवाइड किया है। फर्स्ट है अल्फा टू ए। तो देखो हमारे पास जो अल्फा रिसेप्टर है उसको ऐसे कैटेगराइज किया है, यानी इसको alpha two A, two B, two C, ठीक है, और यहाँ पे बीटा को तीन पार्ट्स में, alpha beta one, beta two, beta three, ठीक है। तो हम अब एक एक का फंक्शन जानेंगे कि अल्फा वन कहाँ पे होता है, इसका फंक्शन क्या होता है हमारी बॉडी में, ठीक है, किस चीज़ को स्टिमुलेट करता है, कैसे क्या होता है, ठीक है, तो हम इसके बारे में जानेंगे। तो फर्स्ट हम देखते हैं अल्फा वन, जो हमारा अल्फा वन रिसेप्टर है वो हमारी बॉडी में कहाँ प्रेजेंट होता है। ठीक, देखो जो हमारा अल्फा वन रिसेप्टर है वो कौन सा टाइप है, हमारा जी क्यू टाइप है। इसमें क्या होता है, जी क्यू टाइप में सब कुछ स्टिमुलेट होता है, ठीक है, यानी ये एक तरह से स्टिमुलेट करता है। तो स्टिमुलेट किसको करता है, देखो फर्स्ट हम इसकी लोकेशन देख लेते हैं। जो इसके अंदर ही फर्दर हमारे पास अल्फा वन ए रिसेप्टर है, उसकी लोकेशन क्या है। देखो आयरस पता है आपको क्या होता है, आयरस जो आइज में होता है, ठीक है, तो आयरस में क्या करता है ये, जो हमारी कॉन्ट्रैक्ट और डायलेट कराता है, ठीक है, जिस वजह से क्या होता है, हमें माइड्रेसिस होता है। वो क्या होता है, देखो आपने पढ़ा भी होगा इसमें, अगर आपने अच्छी भी अच्छे से पढ़ी है तो आपको ये चीज़ समझ आ रही होगी, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास नेक्स्ट हमारा U S, sorry I U S. I U S क्या होता है, इंटरनल यूथ्रल यूरेथ्रल स्फिंक्टर्स, ठीक है। तो जो ये स्फिंक्टर्स होते हैं उसको क्या कराता है, कॉन्ट्रैक्शन कराता है, ठीक है। जब तो इसमें कॉन्ट्रैक्शन हो जाती है, जब कॉन्ट्रैक्शन होगा हमारा आईयूएस में तो इस, इसमें क्या होगा, जो स्फिंक्टर है, यूरिनरी स्फिंक्टर है हमारा, तो वो क्या हो जाएगा, यूरिनरी स्फिंक्टर हमारा रिटेंशन हो जाएगा। देखो एक चीज़ मैं आपको बता दूं थोड़ा सा ओवरऑल इसका, हम इसमें सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, यानी सिंपैथी जब कब देनी पड़ी थी हमें, जब, जब आपके आगे कोई मतलब खतरनाक चीज़ आ जाए, ठीक है, एकदम से आपकी जो ब्लड, देखो सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक, ठीक है, आपको पता है ना, जो सिंपैथेटिक होता है उसके अंदर बीपी इंक्रीज हो जाता है, ठीक है, आपकी जो आंखें हैं एकदम से खुल जाती है, ठीक है, मीन्स जब आपको कोई चीज़ देखनी होती है, आप जब डर जाते हो तो आपके इतने खुल जाते हैं ना एकदम से, ठीक है। तो हम इसमें जितने भी बात कर रहे हैं रिसेप्टर्स की, सिंपैथेटिक में बात कर रहे हैं, तो सिंपैथेटिक में जो जो होगा, ठीक है, आपको देखो इस टाइम पे क्या होगा, कॉन्स्ट्रक्ट हो जाएगा, यानी आपका जो यूरिनरी ट्रैक है वो उसको कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। एक तो जब वो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो आपका यूरिन पास हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, क्योंकि आप जब डरे हुए होते हो तो आप, आप चाहते हो ना कि आप, ऐसा तो नहीं होगा कि आपको यूरिन एकदम से निकल जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो सिंपैथेटिक में क्या होता है, वो जो आपकी, तो नेक्स्ट हम बात करते हैं, यानी जो हमारा अल्फा वन बी है, ठीक है, इसी जो फर्दर क्लासिफिकेशन है, इसमें क्या होता है, ये जो ब्लड हमारा ब्लड वेसल्स हैं उसको क्या करा देता है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन कर देता है। तो इस वजह से क्या होगा, जब वैसो कॉन्ट्रिक्शन होगी तो आपका बीपी बढ़ेगा, आपका जो ब्लड है वो एकदम से पूरी बॉडी के अंदर जाएगा, ताकि जो आपके बॉडी को ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो सके। क्योंकि आप एकदम से भाग रहे हो, आप डरे हुए हो उस कंडीशन में, तो उस कंडीशन में आपकी बॉडी को ऑक्सीजन पूरा मिलना चाहिए, ठीक है। और याद रखना ये जो हम पढ़ रहे हैं सिंपैथेटिक में पढ़ रहे हैं, ठीक है, कई बार हमें कंफ्यूजन होती है कि पैरासिम्पैथेटिक में तो नहीं जा रहा, ये सिंपैथेटिक में पढ़ रहे हैं, ठीक है। एक थोड़ा सा ओवरऑल है इसका। तो जो जितने भी हमारे रिसेप्टर है सिंपैथेटिक रिसेप्टर है, ठीक है, इसमें सिंपैथेटिक काम वर्क हो रहा है। देखो जब आप भाग रहे होगे तो भागते भागते क्या होगा, आपका ब्लड का जो ब्लड है आपका, एक, ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि वो रुक जाए, ठीक है, अगर वो डायलेट हो गया, ठीक है, तो ब्लड प्रेशर गिर जाएगा। अगर ब्लड प्रेशर गिर गया तो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन का अमाउंट पूरा नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो उसमें कॉन्ट्रैक्शन आ जाती है। तो जब हम वैसो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है और ऑक्सीजन आपकी बॉडी में अच्छे से, पूरी बॉडी में आपको, आपकी पूरी बॉडी को ऑक्सीजन अच्छे से मिल पाता है, ठीक है।
तो नेक्स्ट हम बात करते हैं अल्फ़ा टू के बारे में, ठीक है? तो हमारा कितना हो गया था, देखो इधर, देखो हम आ गए थे, हमारा अल्फ़ा वन अल्फ़ा ये इसकी दोनों हमने कर ली पूरे, ठीक है? नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी अल्फ़ा टू की। तो इसमें हमारे पास तीन कैटेगरी है, ठीक है? तो अल्फ़ा टू रिसेप्टर में क्या होता है, देखो जो अल्फ़ा टू रिसेप्टर होता है वो जी I type होता है। जी I type में क्या होता है, जो हमारा सी ए एम है, अगर आपने साइक्लेज साइक्लेज ए एम पी की सुना हो तो वो उसको डिक्रीज कर देते हैं, ठीक है? आपको थोड़ा सा पहले से पता भी होना चाहिए चीज़ों के बारे में। अगर आपको नहीं पता है तो मेरी और जो वीडियो लेक्चर है उसमें भी आप देख सकते हो कि साइक्लेज ए एम पी क्या होता है। तो जब भी जो हमारा जब भी साइक्लेज ए एम पी डिक्रीज होता है तो इस केस में क्या होता है, ये इनिबिट करता है, ठीक है? इसकी जो फंक्शन होते हैं सारे इनिबिशन वाले फंक्शन होते हैं सारे, ठीक है? और इसको हम क्या बोलते हैं, प्री साइनेप्टिक ऑटो रिसेप्टर, ठीक है? क्या होंगे प्री सिनेप्टिक ऑटो रिसेप्टर। इसका मीनिंग क्या होगा, देखो आपको यहाँ पे जैसे दो हमारे पास क्या है, थोड़े से बेकार से बन रहे हैं, ठीक है, और उसके बाद एक और भी है, यहाँ पे बना देती हूँ। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो ये हमारा जो न्यूरॉन है उसके जो आखिरी के एक होता है पोस्ट सिनेप्टिक, एक होता है प्री सिनेप्टिक। तो ये प्री सिनेप्टिक वाला है, ठीक है। प्री सिनेप्टिक पे क्या होगा, जिसका आ, हमारे न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं, जैसे ये प्री वाला है और ये पोस्ट वाला है, तो प्री पे क्या होगा, यहाँ पे पोस्ट से प्री के पास नहीं जा पाएगा न्यूरोट्रांसमीटर, तो यहाँ पे ऑटो यानी प्री सिनेप्टिक ऑटो रिसेप्टर ये अपने आप ही उसको रोक लेगा, ठीक है। अपने आप उसकी जो डिक्रीशन है यानी जो हमारा उसको डिक्रीज कर देता है, जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है ना, न्यूरोट्रांसमीटर, जो न्यूरोट्रांसमीटर उसकी जो रिलीज हो रहा था उसको डिक्रीज कर देता है ताकि ये पोस्ट से प्री तक ना जा पाए, ठीक है, ताकि आपका जो सी एन सी एन एस है यानी सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो आपका इनिबिट हो सके, ठीक है। और ये इनिबिट कर देता है, इनिबिट कर देता है हमारे रिलीज ऑफ नॉन एपिनेफ्रिन को, जो नोर एपिनेफ्रिन होता है उसको रिलीज करता है। जब नोर एपिनेफ्रिन रिलीज होता है तो उस केस में क्या होता है, जो हमारा सी एन एस है, सी एन एस यानी तो जो नोर एपिनेफ्रिन होता है वो सी एन एस को डिक्रीज करता है, यानी उसकी सी एन एस जब आप जो आपका सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है उसको डिक्रीज करके आपको पैरासिम्पैथेटिक में जो आपका नर्वस सिस्टम है उसको एक्टिवेट कर देता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा जो है, देखो जो हमने ऊपर वाला पढ़ा ये ए का था, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं बी का, ठीक है। तो बी में क्या होता है, इसको बोलते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी लोकेशन देख लेते हैं। लोकेशन कहाँ पे होती है, पोस्ट सिनेप्टिक जंक्शन पे होती है, यानी सॉरी यहाँ पे लोकेशन नहीं है इसकी। मीन्स ये जो पोस्ट सिनेप्टिक हमारा हमने पीछे में पढ़ा था तो उसकी तरह बिहेव करता है, ठीक है? आप यहाँ पे लिख लो जस्ट लाइक अल्फ़ा वन तो अल्फ़ा वन की तरह इसके सारे काम होते हैं। यानी अल्फ़ा वन में हमने क्या पढ़ा था? अल्फ़ा वन में हमने वैसो कॉन्ट्रेक्शन की थी। इसने वैसो कॉन्ट्रेक्शन की थी ना अल्फ़ा वन ने। तो जब ये वैसो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो वैसो कॉन्ट्रैक्शन मीन्स जो ब्लड वेसल है उसको उसको क्या कर देगा? कॉन्ट्रैक्ट कर देगा, भींच देगा, ठीक है? जब उसको वो दब जाएँगी तो उसमें क्या होगा? उसका बीपी क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है, ठीक है? तो इसका भी वर्क किसकी तरह है? अल्फ़ा वन की तरह है। तो अल्फ़ा वन जो हमारा रिसेप्टर था पोस्ट सिनेप्टिक था, ठीक है? पोस्ट सिनेप्टिक रिसेप्टर था, यानी पोस्ट सिनेप्टिक के ऊपर लगे हुए थे रिसेप्टर। तो नेक्स्ट हमारा जो है अल्फ़ा टू सी। वैसे हमारे पास जो हमारा सिलेबस है उसमें आगे फर्दर अल्फ़ा की क्लासिफिकेशन नहीं दी है, ठीक है? आपको जितनी भी अल्फ़ा, जैसे अल्फ़ा वन है उसकी सारी क्लासिफिकेशन आपको इस, इसके अंदर ही दी है, मीन्स आपको फर्दर डिवाइड नहीं किया उन्होंने। लेकिन अगर आपको अच्छे से समझना है अंडरस्टैंडिंग के साथ कि कौन सा रिसेप्टर क्या काम करता है, तभी आपको अच्छे से समझ आएगा। तो मैंने तभी इसको आपको क्लासीफाई करके बताया है सिंपली वे में, ठीक है? तो नेक्स्ट हम बात करते हैं टू सी की। तो टू सी क्या होता है? ये क्या होता है? इसको क्या बोलते हैं? एक्स्ट्रा सिनेप्टिक होता है ये। यानी इसमें क्या होता है, मीन्स जहाँ पे ऑटो नर्व, जो हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम होता है वहाँ पे प्रेजेंट नहीं होता, ठीक है? ये कहाँ प्रेजेंट होता है? हमारा पेनक्रियाज में। ये कहाँ प्रेजेंट होता है? पेनक्रियाज में। जहाँ पेनक्रियाज में क्या करता है, ये इंसुलिन को, इंसुलिन जो होता है हमारा, उसके अमाउंट को डिक्रीज कर देता है। जब इंसुलिन कम होगा तो ग्लूकोज क्या हो जाएगा? ऑटोमेटिक कम हो जाएगा, क्योंकि इंसुलिन क्या करता है, ग्लूकोज के अमाउंट को मेंटेन करता है। और जब ग्लूकोज ही कम हो जाएगा तो सॉरी इंसुलिन कम हो जाएगा तो ग्लूकोज का अमाउंट खुद पर खुद बढ़ जाएगा। जब ग्लूकोज हमारी बॉडी में बढ़ेगा तभी तो वो यूटिलाइज हो पाएगा बॉडी के अंदर, क्योंकि आप भाग रहे हो उस टाइम पे, आप डर रहे हुए हो, तो आपकी बॉडी को और ग्लूकोज की जरूरत होगी, ठीक है? तो इसका फंक्शन ये हो गया। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने बीटा रिसेप्टर की। जो बीटा रिसेप्टर होते हैं उसको हमने तीन क्लास, तीन पार्ट्स में क्लासीफाई किया है, beta one, beta two, beta three. यहाँ पे बीटा थ्री। तो देखो जो ये वाले टाइप्स होते हैं, ये कौन से टाइप होते हैं? जी एस टाइप। तो जो हमारे cyto cyto A M P receptors होते हैं, सॉरी रिसेप्टर नहीं, तो उसको क्या करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं। क्या होंगे? स्टिमुलेट होंगे। तो जब ये स्टिमुलेट होंगे तो स्टिमुलेट होने के बाद क्या करेंगे, देखो पहले हम इसका फंक्शन देखते हैं बीटा वन का। जब इस, क्योंकि इसका फंक्शन क्या है सारा स्टिमुलेशन का, तो जितने भी का, का, का फंक्शन कैसे होंगे, सारे स्टिमुलेट वाले फंक्शन होंगे। तो बीटा वन ये कहाँ प्रेजेंट होता है? हमारे हार्ट में। तो हार्ट में क्या करेगा, जो हमारे, अगर आपने पढ़ा हो एस एस ए जो नोड्स होती हैं, अगर आपने हार्ट का स्ट्रक्चर अच्छे से पढ़ा है तो आपको समझ आएगा। ए वी नोड्स होती हैं और और जो उसकी कॉन्ट्रैक्टिलिटी है उसको इंक्रीज कर देगा, ठीक है, इसकी कॉन्ट्रैक्टिलिटी को इंक्रीज कर देगा। तो देखो इस, इस केस में क्या होगा, तो जब ये अपने, जब ये एक्टिवेट हो जाएँगे, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा, तो ये अपने इफेक्ट शो करेगा, जैसे क्रोमोट्रोप्सिन, ठीक है, क्रोनोट्रोप्सिन और ड्रोमोट्रोप्सिन, इसके इफेक्ट हैं, यानी जब ये स्टिमुलेट होंगे तो ये अपने इफेक्ट शो करता है, ठीक है। और दूसरा हमारे पास जो बीटा वन रिसेप्टर होते हैं, अगर आपने किडनी में जे के सेल सुने हो, जे के सेल का फंक्शन क्या होता है, ये कहाँ पे होते हैं, किडनी में प्रेजेंट होते हैं जे के सेल, ठीक है। एक जी सेल भी होते हैं, ग्लोमेरुलस सेल, ठीक है, इसको जी सेल बोलते हैं, ग्लोमेरुलस सेल्स को। तो किडनी में क्या करते हैं, रेनिन, रेनिन जो होता है उसको रिलीज करते हैं। जब रेनिन क्या होगा, रिलीज होगा, तो हमारा जो रास है वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, उसकी वजह से क्या होगा, बीपी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। रास आपने हार्ट में सुना होगा, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा जो बीपी टू होता है वो हमारा कहाँ पे होता है, लीवर की मसल्स में, ठीक है। लीवर की मसल्स जो होती हैं, देखो लीवर का मेन फंक्शन क्या है, ग्लाइकोलाइसिस। देखो जो बीपी टू रिसेप्टर है हमारा, तो ये क्या करेगा, ग्लाइकोजिनोलाइसिस कराएगा, यानी जो आपके ग्लूकोज है उसको तोड़ेगा, ठीक है, ग्लूको, ग्लूकोजिनोलाइसिस, यानी जो आपका हाइपर ग्लाइसीमिया, यानी जो आपके ब्लड, ब्लड के अंदर हाइपरग्लाइसीमिया, यानी जो ग्लूकोज का अमाउंट है वो इंक्रीज हो जाएगा। हाइपरग्लाइसीमिया का मीन्स जब ग्लूकोज टूटेगा, ठीक है, जब ग्लूकोज टूटा तो हाइपरग्लाइसीमिया हुआ, तो हाइपरग्लाइसीमिया होने की वजह से ग्लूकोज का अमाउंट हमारी बॉडी में बढ़ गया, ठीक है। तो जो लीवर है, लीवर की मसल्स हैं, मसल्स के ऊपर क्या होता है, बीटा टू रिसेप्टर्स होते हैं, ठीक है। अब देखो जो स्केलेटल मसल है, ठीक है, यहाँ पे मैं स्केलेटल, यहाँ पे स्केलेटल मसल है, ठीक है, तो इसमें क्या होता है, ट्रेमर्स आ जाते हैं, स्केलेटल मसल्स में ट्रेमर्स आ जाते हैं। और स्मूथ मसल्स में क्या होता है, जो स्मूथ मसल्स होती हैं, जो आपकी स्मूथ मसल्स हैं उनको रिलैक्स करा देता है, मसल्स को रिलैक्स कर देता है। जब आपकी स्मूथ मसल रिलैक्स होंगी तो देखो, जब आपकी स्मूथ मसल रिलैक्स क्यों होनी चाहिए, देखो आप भाग रहे हो, आपका ऐसा तो ना डाइजेस्टिव सिस्टम भी आपका चलता रहे, सब कुछ मीन्स आपका अंदर के जो ऑर्गन्स है वो अपना फंक्शन करना थोड़ा स्टॉप कर देंगे, उनको जो रिलैक्स, रिलैक्स भी तो होने चाहिए ना, ताकि आपकी जो एनर्जी है पूरी मीन्स सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में लग जाए, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, जो आपकी ब्रोंकियो डायलेटर, ठीक है, वैसो डायलेटर यानी जो आपकी स्मूथ मसल है उसके अंदर डायलेट हो जाएगा, यानी सब कुछ रिलैक्स हो जाएगा और जो आपकी यूट्राइन मसल्स है वो भी रिलैक्स हो जाएंगी, ठीक है। आपकी यूट्राइन मसल्स रिलैक्स हो जाएंगी, वैसो डायलेट हो जाएगा, ब्रोंकी डायलेशन हो जाएगी। नेक्स्ट जो हमारा आखिरी बचा है बीटा थ्री रिसेप्टर। ये जो बीटा थ्री रिसेप्टर होता है वो एडिपोज टिश्यू, एडिपोज टिश्यू कहाँ होता है हमारा? स्किन में, ठीक है, स्किन में होता है और जो हमारी बोन मैरो होता है उसके अंदर भी होता है। तो जो एडिपोज टिश्यू होता है, एडिपोज टिश्यू क्या करेगा, जो लाइपोलाइसिस, लाइपोलाइसिस में क्या होगा, जब लाइपोलाइसिस में भी क्या होता है आपका ग्लूकोज ही बनता है, तो ग्लूकोज इंक्रीज हो जाएगा, तो इसमें भी क्या होगा, हाइपर ग्लाइसीमिया की कंडीशन आ जाएगी, यानी जो आपका, आपको जो ग्लूकोज है उसका अमाउंट आपकी ब्लड स्ट्रीम में बढ़ जाएगा, ठीक है, ताकि आपका जो ग्लूकोज अपटेक है वो ज़्यादा अच्छे से हो सके। नेक्स्ट जो है इसी का फंक्शन है, लास्ट है यूरिनरी ब्लैडर का। जो यूरिनरी ब्लैडर है उसमें क्या होगा, उसको रिलैक्स कर देगी, ठीक है। अब यूरिनरी ब्लैडर आपका जब रिलैक्स होगा तभी तो आप प्रॉपर उस कंडीशन को हैंडल कर पाओगे, ठीक है। तो ये इसका लास्ट फंक्शन था। तो हमने जितने भी इसकी अल्फा और बीटा की लोकेशन थी, ठीक है, इसके क्या क्या फंक्शन थे, मीन्स हमने एक छोटा सा माइंड मैप बना लिया है, ठीक है। ये हमारे इसमें क्या देखो, जो आप मैंने आपने किया है ना, आपने एक छोटा सा माइंड मैप बनाया है, ठीक है। इसमें जिसकी जो थ्योरी है वो मैं आपको अलग से दूंगी, ठीक है। ये सिर्फ क्या था, एक आपके लिए एक शॉर्ट्स थे कि आप शॉर्ट नोट बना सकते हो इस वजह से इससे। तो इसमें क्या होगा, इन शॉर्ट नोट्स की हेल्प से आप ईजी इनको याद रख सकते हो, ठीक है। नहीं तो ये बहुत थोड़े टिपिकल हो जाते हैं कि किसका फंक्शन क्या है, किसका फंक्शन क्या होगा। और अगर आपको इनके फंक्शन, ये जो हमारा हमने इसको फर्दर क्लासीफाई किया है, इसके फंक्शन थोड़े से अगर आपको डिफिकल्ट लग रहे हैं तो आप इनको जैसे आपके सिलेबस में डिवाइड किया आप उसको इस, इसके हिसाब से भी कर सकते हो, ठीक है। और फर्दर हमने जो बीटा के रिसेप्टर, बीटा रिसेप्टर हैं वो हमने डिस्कस किए हैं। तो जितने भी रिसेप्टर हैं हमने सिंपैथेटिक में पढ़े हैं। जब आपका सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है तो उसी के अंदर ये रिसेप्टर्स हमने इंक्लूड किए हुए हैं, ठीक है। तो जब आपका सीएनएस एक्टिवेट होगा तो ये रिसेप्टर हैं ये अपना काम शो, मतलब जो काम है उनका ये शो करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इनके जो लोकेशन है वो आपको वो याद रखनी है, इनके फंक्शन क्या है आपको वो अच्छे से याद रखना है, ठीक है। वैसे तो फंक्शन बहुत ईजी है, ठीक है। तो ये थी हमारे आज के रिसेप्टर। और एक बार ये जो थियोरेटिकल है ये भी देख लो अगर आपको अच्छा लगे, ठीक है, इस, आप इसमें से लर्न कर सकते हो। वैसे थोड़ा टिपिकल है ये वाला, इसमें मैंने आपको सिर्फ बीटा और उसकी अल्फा और जो बीटा है उसकी दो ही क्लासिफिकेशन बताई है, ठीक है। अल्फा की दो ही क्लासिफिकेशन है, तो आपको थोड़ा समझ नहीं आएगा उसमें। देखो इसमें सिर्फ हमने यही डिस्कस किया है, इसकी बस दो ही क्लासिफिकेशन डिस्कस की है। इसकी फर्दर अगर आपको क्लासिफिकेशन करनी है तो आप इस माइंड मैप से अपनी थ्योरी जो आपको थ्योरेटिकल जहाँ पे नोट्स बना रहे हैं तो वहाँ पे आप इसको राइट डाउन कर सकते हैं, ठीक है।
और ये आपका पोस्ट सिनेप्टिक, ठीक है, ये पोस्ट सिनेप्टिक है। फर्दर प्री सिनेप्टिक हो गया आपका ये, ठीक है, प्री सिनेप्टिक के बाद ये खत्म हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट हमारा जो बीटा, बीटा वन टाइप, इसमें भी यही सब कुछ लिखा हुआ है, ठीक है। और कुछ फंक्शन मैंने यहाँ पे छोड़े भी हुए हैं, लेकिन जो मैंने आपको ये शॉर्ट्स में बताया है आप वहाँ से राइट डाउन कर सकते हैं। टाइप ये बीटा टू की टाइप है, ये बीटा थ्री है आपका। और नेक्स्ट हमारा जो है जैसे यहाँ पे अल्फा वन, तो मैंने इसकी फर्दर फंक्शन जो क्लासिफिकेशन है वो नहीं बताए हैं, ठीक है। तो अगर आपको जैसा इजी लगे आप अपने हिसाब से कर लेना, ठीक है। And thank you for watching this video.